हेलो गाइस, आज अपन पढ़ेंगे अतिविषा के बारे में। तो अतिविषा को हम सबसे पहले एक स्मॉल कोटेशन से स्टार्ट करते हैं, जिसका वर्णन हमारी चरक संहिता के सूत्र स्थान के 25वें अध्याय यज्ञ पुरुषी अध्याय में दे रखा है कि अतिविषा दीपनीय पाचनी संग्राहिक सर्वदोष हरणाम। इसका मतलब ये है कि अतिविषा दीपन का कार्य करती है, पाचन का कार्य करती है, संग्राहक है और सर्वदोष हरणाम यानी कि सभी दोषों का हरण करने वाली है। तो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि अगर आपको किसी भी द्रव्य को एग्जाम में स्टार्ट करना है तो अगर आपको उसका कोटेशन याद है तो सबसे पहले आपको उसका कोटेशन लिखना है, उसके बाद उसके botanical name और family के बारे में लिखना है। तो फिर बात करते हैं इसके botanical name और इसकी family की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अतिविषा का botanical name है Aconitum heterophyllum और इसकी family है रेननकुलेसी। अब रेननकुलेसी family का एक कैरेक्टरिस्टिक आप हमेशा याद रखिएगा, रेननकुलेसी family के जितने भी प्लांट्स हैं वो सारे पॉइजनस होते हैं एक्सेप्ट अतिविषा और प्रतिविषा। तो अतिविषा अपन ने देख लिया, उसका botanical name था Aconitum heterophyllum और प्रतिविषा का botanical name है एकोनिटम पाल्मेटम। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है कि जैसे अतिविषा विष लिखा हुआ है तो इससे आपने समझ लिया कि नहीं ये पॉइजनस होगा, लेकिन नहीं, अतिविषा को अतिविषा कहा ही इसीलिए जाता है क्योंकि वो विष वर्ग होने के कारण, यानी कि रेननकुलेसी family का होने के कारण, जिसका कैरेक्टरिस्टिक है पॉइजनस होना, ठीक है, विषैला होना, तो वो रेननकुलेसी family का होते हुए भी, विष वर्ग का होते हुए भी निर्विष रहता है, इसीलिए इसे अतिविषा कहते हैं। तो अगर कभी भी किसी ने भी आपके सामने अतिविषा का नाम लिया तो सबसे पहले आपके दिमाग में ये पॉइंट क्लिक होना चाहिए कि ये रेननकुलेसी family का है और रेननकुलेसी family के पॉइजनस होते हैं, लेकिन ये रेननकुलेसी family का होते हुए भी अतिविषा और प्रतिविषा पॉइजनस नहीं है, यानी कि निर्विष है। फिर बात करते हैं इसके ras panchak की। तो इसका ras panchak है एल आर फाइव थ्री टू, मतलब इसका गुण है लघु रूक्ष, इसका रस है तिक्त, प्रधान रस है इसका तिक्त, कटु इसका विपाक है और वीर्य इसका उष्ण है। ठीक है, इसकी ट्रिक के बारे में हम पहले हमारे पिछले वीडियो में easy ways to learn ras panchak में डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपको लगे तो आप उसे देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे रखी है, उसके बारे में हम ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे यहाँ पर। और उसके बाद बात करते हैं हम इसके पर्याय के बारे में। तो पर्याय है इसका सबसे पहले अतिविषा। अतिविषा को अतिविषा क्यों कहा जाता है, ये हमने अभी कुछ देर पहले डिस्कस किया कि ये विष वर्ग का होते हुए भी, यानी कि रेननकुलेसी family का होते हुए भी, जिसका कैरेक्टरिस्टिक पॉइंट ही है पॉइजनस होना, विष वर्ग का होते हुए भी निर्विष है, इसलिए इसको अतिविषा कहा जाता है। दूसरे पॉइंट की बात करेंगे तो इसे कहते हैं भंगुरा। तो इसे भंगुरा क्यों कहते हैं, क्योंकि ये शीघ्र ही आसानी से टूट जाता है। फिर देखिए इसे कहते हैं घुणवल्लभा भी कहा जाता है। घुणवल्लभा इसे क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसमें आसानी से घुन लग जाती है। उसके बाद कहते हैं इसे शिशुभैषज्य। तो देखिए शिशुभैषज्य नाम से ही आपको समझ में आ रहा है, शिशु और भैषज्य, शिशु यानी कि बालक और भैषज्य यानी कि औषध। तो बाल रोगों की ये प्रशस्त औषध होने के कारण इसे शिशुभैषज्य कहा जाता है।
फिर बात करते हैं काश्मीरा, तो ऊंचे पर्वतों में विशेषतः कश्मीर में पाए जाने के कारण इसे काश्मीरा कहा जाता है। तो शुक्ल कंदा क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी कंद श्वेत होने के कारण, शुक्ल यानी कि श्वेत होने के कारण इसे शुक्ल कंदा कहा जाता है। तो गाइस जैसा कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि पर्याय आप इंपॉर्टेंटली पढ़िएगा, क्योंकि एग्जाम में पर्याय से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आता हुआ क्वेश्चन भी छूट जाए। इसके स्वरूप की बात करेंगे तो इसका छुप रहता है एक से तीन फुट ऊंचा, जैसे कि आपको इमेज में दिख रहा है, ज़्यादा बड़ा नहीं रहता है, एक से तीन फुट तक ही रहता है। इसकी कांड की बात करेंगे तो इसकी कांड सरल रहती है और नीचे चिकनी रहती है और ऊपर की ओर रोमस रहती है। इसके पत्र की बात करेंगे तो इसके पत्र जो रहते हैं दो से चार इंच लंबे, लटवाकार, गोल या फिर हृदय आकार के, जैसा कि आपको इमेज में दिख रहा होगा। और ये तीक्ष्ण आग्र रहते हैं, मतलब आगे से ये तीखे रहते हैं, ठीक है। फिर बात करते हैं इसके पुष्प की, तो आपको इमेज में क्लियरली दिख रहा होगा कि इसके पुष्प हरिताभ नील बैंगनी सिरायुक्त रहते हैं और बहुपुष्पीय मंजरियों में होते हैं। इसके मूल की बात करेंगे तो इसकी मूल द्विवर्षायु होती है, जिनमें दो कंद होते हैं, एक पिछले वर्ष का होता है और दूसरा नए साल का होता है। तो ताज़ा कंद जो होता है, देखिए आपको फोटो में दिख रहा होगा, लंब गोल रहता है, ऊपर से भूरा रहता है और भीतर से तोड़ने पर श्वेत रंग का होता है, ठीक है। इसके फल की बात करेंगे तो इसके फल जो रहते हैं पंचकोशी होते हैं, जिनमें अनेक बीज होते हैं। इसके केमिकल कॉम्पोजिशन की बात करेंगे तो इसमें एटिसिन रहता है, हेटिसिन रहता है और हेटेरेटिसिन होता है। इसकी जाति की बात करेंगे तो इसकी दो जातियाँ रहती हैं, अतिविषा और प्रतिविषा। तो अतिविषा को कहते हैं Aconitum heterophyllum और प्रतिविषा को कहते हैं Aconitum पाल्मेटम। इसके बारे में हम स्टार्टिंग में बात कर चुके हैं कि यही दोनों हैं जो रेननकुलेसी family के होते हुए भी पॉइजनस नहीं है। इसके prayojya ang की बात करेंगे तो मूल कंद, इसकी मात्रा की बात करेंगे तो एक से तीन ग्राम, और इसके विशिष्ट योगों की बात करेंगे तो बाल चतुर्भद्र, अतिविषा आदि चूर्ण और चतुर्भद्र चूर्ण। तो चलिए बात करते हैं इसके dosh karma और aamayik prayog की। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने इसका ras panchak देखा L R five three two, मतलब इसका तिक्त रस प्रधानता। तो ये तिक्त रस की प्रधानता होने के कारण कफ पित्त शामक है और उष्णवीर्य होने के कारण यह वात का शमन करता है, इसीलिए इसे त्रिदोष हर कहा गया है। हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही इस चीज़ का डिस्कस किया था कि अतिविषा दीपनी पाचनी संग्राहिक सर्वदोष हरणाम। तो देखिए ये त्रिदोष हर है, तो तिक्त रस होने के कारण ये कफ और पित्त का शमन कर रहा है, तो इसका aamayik prayog क्या होगा, कफ पित्तज रोगों में इसका प्रयोग किया जाएगा। इसके पाचन व संस्थान की बात करेंगे तो ये तिक्त रस की प्रधानता से दीपन, पाचन, ग्राही और कृमिघ्न है, तो इसका aamayik prayog क्या होगा, अग्निमांद, अजीर्ण और आम दोष में प्रयोग होगा, और कृमिघ्न होने से ये कृमि रोगों में प्रयोग होगा। इसके रक्त व संस्थान की बात करेंगे तो तिक्त रस की प्रधानता से ये रक्त प्रसादन और रक्त शोधन है, तो इसका aamayik prayog रक्त विकारों में प्रयोग किया जाएगा।
इसके बाद बात करेंगे श्वसन व संस्थान की, तो तिक्त रस की प्रधानता से ये कफघ्न है, तो कास और प्रतिश्याय में इसका प्रयोग किया जाएगा। प्रजनन संस्थान की बात करेंगे तो तिक्त रस की प्रधानता से स्तन्य शोधन और वाजी कारक है, तो स्तन्य विकारों में और क्लैब्य में इसका प्रयोग किया जाता है। तापक्रम की बात करेंगे तो तिक्त रस की प्रधानता से ज्वरघ्न है और विषम ज्वर प्रतिबंधक है, तो विषम ज्वरों में इसका प्रयोग किया जाता है। और सात्मिकरण की बात करेंगे तो तिक्त रस की ही प्रधानता से ये कटु पौष्टिक और विषघ्न है। विषघ्न होने से ये मूषक विष में प्रयोग किया जाता है और कटु पौष्टिक होने से ज्वर और अतिसार के बाद होने वाली दुर्बलता में इसका प्रयोग किया जाता है। तो चलिए बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की। तो हमने देखा था अतीस यानी कि अतिविषा का पर्याय देखा था हमने शिशुभैषज्या। तो उसे शिशुभैषज्या इसीलिए कहा जा रहा था क्योंकि वो बाल रोगों में प्रशस्त औषधि थी। तो देखिए अतीस का चूर्ण शहद के साथ मिलाकर स्थिति के अनुसार बालकों को ज्वर, दमा, कास और उल्टी में देना चाहिए। उसके बाद हमने बात करी थी कि अतिविषा दीपनी पाचनी संग्राहिक सर्वदोष हरणाम संग्राहिक हमने देखा था। तो अतिविषा सौंठ और गिलोय का काढ़ा बनाकर सेवन करने से संग्रहणी ठीक हो जाता है। और थर्ड पॉइंट की बात करेंगे तो समान मात्रा में अतीस और बेल का चूर्ण मिलाकर आधा चम्मच की मात्रा में दिन में तीन बार सेवन करने से अतिसार में लाभ होता है। Thank you so much for listening. Please like, share and subscribe.